EPFO पेंशन, क्या नौकरी करते हुए भी ले सकते हैं ईपीएस पेंशन? क्या कहते हैं EPFO के नियम? ईपीएस रूल्स नियोक्ता या कंपनी और कर्मचारी दोनों ही ईपीएफ फंड में कर्मचारी की सैलरी में से 12 फीसदी का समान योगदान करते हैं। कर्मचारी पेंशन योजना ईपीएस एक रिटायरमेंट स्कीम है जिसे कर्मचारी भविष्य निधि संगठन यानी EPFO मैनेज करता है। यह योजना संगठित क्षेत्र में काम कर चुके रिटायर्ड कर्मचारियों के लिए है जो अट्ठावन वर्ष की आयु में सेवानिवृत्त हो चुके हैं। ईपीएस को वर्ष उन्नीस सौ पंचानवे में लॉन्च किया गया था। इस योजना में मौजूदा और नए ईपीएफ सदस्य शामिल हो सकते हैं। खास बात यह है कि अगर कोई व्यक्ति अट्ठावन साल की आयु के बाद भी नौकरी करता है तो भी वह ईपीएस पेंशन का हकदार होता है, यानी वह नौकरी करते हुए भी पेंशन ले सकता है। नियोक्ता या कंपनी और कर्मचारी दोनों ही ईपीएफ फंड में कर्मचारी की सैलरी में से 12 फीसदी का समान योगदान करते हैं। कर्मचारी के अंशदान का पूरा हिस्सा ईपीएफ में और नियोक्ता या कंपनी के शेयर का आठ दशमलव तीन तीन परसेंट कर्मचारी पेंशन स्कीम ईपीएस में और तीन दशमलव छह सात परसेंट हर महीने ईपीएफ में जमा होता है। EPS 95 स्कीम उन कंपनियों और दूसरे प्रतिष्ठानों के सभी कर्मचारियों पर लागू होती है जिन पर कर्मचारी भविष्य निधि और विविध प्रावधान अधिनियम उन्नीस सौ बावन लागू होता है। दस साल नौकरी करना जरूरी। ईपीएस पेंशन स्कीम का लाभ उन्हीं को मिलता है जो EPFO EPFO सब्सक्राइबर हैं। EPFO के नियम के मुताबिक कोई भी कर्मचारी जो EPFO में अपना कंट्रीब्यूशन करता है और उसकी नौकरी को 10 साल पूरे हो चुके हैं और वो 50 साल की उम्र से ज्यादा का है तो वो पेंशन पाने का अधिकारी हो जाता है। अगर नौकरी की कुल अवधि 10 साल से कम है तो पेंशन के लिए जमा रकम को बीच में कभी भी निकाला जा सकता है। 50 साल से कम उम्र होने पर अगर आपने 10 साल की नौकरी पूरी कर ली है और आपकी उम्र 50 साल से कम है तो आप पेंशन के लिए क्लेम नहीं कर सकते। ऐसे में नौकरी छोड़ने के बाद आपको केवल ईपीएफ में जमा किया हुआ फंड ही मिलेगा। पेंशन अट्ठावन साल की उम्र से मिलेगी। अट्ठावन साल से पहले मिलेगी कम पेंशन। अगर कोई कर्मचारी 10 साल तक नौकरी कर चुका है और उसकी उम्र 50 साल से अट्ठावन साल के बीच है तो वह पेंशन पाने का तो हकदार है, पर पेंशन के रूप में मिलने वाली राशि उसे कम मिलेगी।
आप अट्ठावन साल से पहले पेंशन क्लेम करने पर तीन हर साल के लिए चार फीसदी की दर से पेंशन घटकर मिलेगी। उदाहरण के लिए अगर किसी EPFO अंशधारक ने छप्पन वर्ष की आयु में मासिक पेंशन चाहता है तो उसे मूल पेंशन राशि का बानवे फीसदी एक सौ परसेंट दो चार ही मिलेगा। EPS 95 पेंशन स्कीम अपडेट। कर्मचारी की मृत्यु के बाद बच्चों को इतने साल तक मिलेगी पेंशन। देखें EPS 95 पेंशन स्कीम अपडेट। कर्मचारी भविष्य निधि संगठन EPFO कर्मचारियों के लिए EPS 1995 नाम से पेंशन योजना चलाता है। कर्मचारी पेंशन योजना उन्नीस सौ पंचानवे बहुत फायदेमंद है। यह मुश्किल वक्त में परिवार की आर्थिक मदद करती है। अगर EPFO में निवेश करने वाले किसी सदस्य की किसी कारणवश मृत्यु हो जाती है तो परिवार को आर्थिक परेशानी का सामना नहीं करना पड़ता है। इस योजना के तहत कर्मचारी की मृत्यु पर उसके परिवार को कई लाभ मिलते हैं। इस लेख में हम आपको इसके बारे में पूरी जानकारी देने जा रहे हैं। EPS 95 पेंशन स्कीम अपडेट। आपको बता दें कि अगर किसी पेंशन भोगी की मृत्यु हो जाती है तो उसकी पेंशन का 50% उसकी विधवा विधुर को दिया जाता है। EPS 1995 योजना के तहत अगर किसी कर्मचारी की सेवा के दौरान मृत्यु हो जाती है तो उसकी पत्नी पति को न्यूनतम एक हजार रुपये प्रति माह पेंशन दी जाती है। इसके अलावा मृतक सदस्य के बच्चों को भी 25 साल की उम्र तक पेंशन, बाल पेंशन का लाभ मिल सकता है, जिसे बाल पेंशन योजना कहा जाता है। हालांकि इसके लिए कुछ शर्तें भी हैं। आइए जानते हैं इसके बारे में। पति या पत्नी के अलावा दो बच्चों को भी मिलेगी पेंशन। सबसे पहले जान ले कि जब EPFO के किसी सदस्य की मृत्यु होती है तो उसके पति या पत्नी को पेंशन मिलती है। इसके साथ ही उसके दो बच्चों को भी पेंशन मिलती है। उन्हें यह पेंशन तब तक मिलती है जब तक वे 25 साल के नहीं हो जाते। अगर मरने वाले सदस्य के दो से ज्यादा बच्चे हैं और पहला बच्चा 25 साल से बड़ा है तो इसके लिए भी नियम है। उदाहरण के लिए अगर किसी सदस्य के पहले दो बच्चों को यह पेंशन दी जाती है तो सबसे बड़े बच्चे के 25 साल के होने पर दूसरे और तीसरे बच्चे को पेंशन दी जाएगी। वहीं दूसरे बच्चे के 25 साल के होने पर तीसरे और चौथे बच्चे को पेंशन का लाभ दिया जाएगा। इस तरह सभी बच्चों को पेंशन मिलेगी।
विधवा पेंशन राशि का 25% है। बाल पेंशन EPS 95 पेंशन स्कीम अपडेट। आपको बता दें कि प्रत्येक बच्चे की पेंशन की राशि विधवा पेंशन राशि का 25% होती है। इसका मतलब यह है कि अगर मृतक सदस्य की पत्नी पति को एक हजार रुपये पेंशन दी जा रही है तो उनके प्रत्येक बच्चे को 250 रुपये पेंशन मिलेगी। अगर सदस्य का कोई बच्चा पूरी तरह या स्थायी रूप से विकलांग है तो ऐसी स्थिति में उसे आजीवन पेंशन दी जाती है। EPFO ईपीएस पेंशन नामांकन ऑनलाइन कैसे करें? EPFO वेबसाइट पर जाएं, सेवाएं, कर्मचारियों के लिए विकल्प पर क्लिक करें, फिर सदस्य यूएएन ऑनलाइन सेवा पर क्लिक करें। अपना यूएएन और पासवर्ड डालकर लॉगिन करें। वहां मैनेज टैब दिखाई देगा, उसमें से ई नामांकन चुनें। अब आपकी स्क्रीन पर विवरण प्रदान करें टैब दिखाई देगा। यहाँ अपने परिवार का विवरण अपडेट करने के लिए हाँ पर क्लिक करें। दो से अधिक नामांकित व्यक्ति जोड़ने के लिए जिन्हें पेंशन राशि मिलेगी, परिवार विवरण जोड़े पर क्लिक करें। इस योजना के तहत किसे कितना पैसा मिलेगा यह बताने के लिए नामांकन विवरण पर क्लिक करें। फिर ईपीएफ नामांकन सहेजें पर क्लिक करें। ओटीपी जनरेट करने के लिए ई साइन पर क्लिक करें। इसके बाद आधार से लिंक आपके मोबाइल नंबर पर जो ओटीपी आएगा उसे भरकर सबमिट कर दें। इस तरह आपका इनोमिनेशन EPFO में रजिस्टर हो जाएगा, जिसके बाद आपको किसी दूसरे डॉक्यूमेंट की ज़रूरत नहीं पड़ेगी। अगर आप इस बारे में ज़्यादा जानकारी चाहते हैं तो इसके लिए आप EPFO की वेबसाइट epfindia.gov.in पर जा सकते हैं या अपने नज़दीकी EPFO ऑफिस से संपर्क कर सकते हैं। EPS 95 हायर पेंशन पीएफ ट्रस्ट के कारण पैसा वापस, EPFO पहली बार बोला। पढ़िए केंद्रीय भविष्य निधि आयुक्त का निर्देश। EPFO बोला ने ऐसा कोई निर्णय किया है तो अवश्य ही ट्रस्ट रूल की वजह से किया होगा। सूचनाजी न्यूज़, भिलाई। EPFO EPFO ने पीएफ ट्रस्ट के नियमों के उल्लंघन के आधार पर EPS 95 हायर पेंशन EPS 95 हायर पेंशन का डिमांड लेटर वापस ले लिया, जमा पैसा वापस कर दिया।
बीस से तीस लाख रुपए EPFO के खाते में जमा होने के बाद उसे लौटाने को लेकर हड़कंप मचा हुआ है। आखिर EPFO ऐसा क्यों कर रहा है? इसका जवाब भी आ गया है। कर्मचारी भविष्य निधि संगठन एम्प्लॉइज Provident Fund ऑर्गेनाइजेशन से भिलाई स्टील प्लांट के पूर्व कार्मिक शेष बख्शी ने सवाल किया कि many ex employees of Bhilai steel plant deposited lakhs of rupees as per demand note, which was returned by EPFO, Raipur after दो से तीन months quoting some exempted trust rule. PLZ resolve. सवाल का जवाब EPFO मुख्यालय की ओर से आधिकारिक रूप से दिया। EPS 95 higher pension, EPS 95 higher pension पर EPFO, EPFO ने कहा, जब पेंशन की एलिजिबिलिटी तय होती है तो पात्रता के लिए सभी रूल्स रेगुलेशन का पालन किया जाता है। ट्रस्ट रूल्स को भी देखा जाना होता है। अगर आरपीएफसी ने ऐसा कोई निर्णय किया है तो अवश्य ही ट्रस्ट रूल की वजह से किया और जो भी उन्होंने आपको स्पष्टीकरण दिया है। EPFO की अधिकारियों ने कहा, अगर आपको लगता है कि आरपीएफसी ने जो निर्णय दिया है वो ट्रस्ट रूल को गलत कोट कर रहा है, ट्रस्ट रूल ऐसा नहीं कहता, तो आप उसको हमेशा रिप्रेजेंट कर सकते हैं। हम लोग रिप्रेजेंटेशन हमेशा एग्जामिन करवाते हैं और उन पर त्वरित कार्यवाही होती है। आरपीएफसी के यहाँ कीजिए अपील। EPFO की ओर से कोई गलत फैसला हुआ है तो इसके खिलाफ अपील की जा सकती है। आरपीएफसी से अपील कर सकते हैं। आप जोनल ऑफिस में लिख सकते हैं। EPFO का कहना है कि जो रूल्स है उनके अनुसार ही चलना पड़ता है। जो लोग पीएसयू में काम कर रहे हैं वो तो ज्यादा जानते हैं। रूल्स रेगुलेशन से काम करने होते हैं और रूल्स के हिसाब से ही सबको चलना पड़ता है। केंद्रीय भविष्य निधि आयोग का निर्देश। EPFO ने सफाई में कहा, किसी को कोई परेशानी न हो, इस पर फोकस किया जाता है। अगर किसी का पैसा गलती से हमारे पास आ जाए, हम उसे तुरंत रिफंड कर देते हैं। केंद्रीय भविष्य निधि आयुक्त ने का निर्देश है कि अगले एक दो महीने में सभी एप्लीकेशन का फाइनल निपटान हो जाना चाहिए। जहां डिमांड नोटिस इशू होने हैं वहां डिमांड नोटिस इशू हो जाने चाहिए। जहां एलिजिबल नहीं है और सदस्य का ऑप्शन स्वीकार करने में असमर्थ है तो यह बात मेंबर को बतानी है। कुल मिलाकर यह दिशा निर्देश है सभी आरपीएफसी को दिए जा चुके हैं। पूरी उम्मीद है कि जिनकी भी एप्लीकेशन अभी पेंडिंग है उन्हें शीघ्र ही सूचना संबंधी कार्यालय से जानकारी प्राप्त हो जाएगी।
EPS 95 higher pension, EPFO अड़तीस हजार पेंशन, इन्वेस्टमेंट, रिटर्न और कैलकुलेशन पर बड़ा दावा। तेरह महीने की पेंशन से पाँच लाख की भरपाई हो सकती है। उसके बाद व्यक्ति या उसकी पत्नी को जीवन भर निवेश से मुक्त पेंशन मिलेगी। सूचनाजी न्यूज़, छत्तीसगढ़। EPS 95 न्यूनतम पेंशन, EPS 95 मिनिमम पेंशन के कैलकुलेशन को लेकर तरह-तरह की बातें सामने आ रही है। पेंशन गणना EPFO पर सोशल मीडिया सोशल मीडिया में कई पोस्ट साझा किए जा रहे हैं। एक ऐसा ही पोस्ट सूचनाजी डॉट कॉम आपके सामने रख रहा है। इस पोस्ट में किए गए दावे पर पेंशन भोगी द्वारा ही पलटवार किया गया है। सच्चाई बताने की कोशिश की गई है। रामकृष्ण पिल्लई एक पोस्ट में एक पीपीओ ऑर्डर पीपीओ ऑर्डर की कॉपी साझा की गई। लिखा गया कि यह पीपीओ देखें। उन्नीस सौ पंचानवे में कर्मचारी का वेतन केवल 3,500 था और उसने उस वेतन पर योगदान दिया। 2017 में उसका वेतन एक तीन पाँच सात दो एक था और उसने उस वेतन पर योगदान दिया। अब वह एक एक चार एक चार छह रुपये के पेंशन योग्य वेतन के आधार पर पेंशन का हकदार है और वह सैंतीस हजार सात सौ सोलह रुपये की पेंशन का हकदार है। उसे लगभग पैंतीस प्लस लाख जमा करने होंगे और उसे तीस प्लस बकाया यानी एरियर मिलेगा। इस प्रकार उसका शुद्ध आउटफ्लो लगभग पाँच लाख होगा, जिसे वह अगले एक प्लस वर्षों में वसूल कर सकता है और उसे उसके नामांकित व्यक्ति को शेष जीवन के लिए मुफ्त पेंशन मिलेगी। सभी के साथ ऐसा नहीं है। कम करियर प्रगति या वेतन वृद्धि वाले लोगों को यह लाभ नहीं मिलेगा। इस पोस्ट पर कई कमेंट हुए। पेंशन भोगी अपनी अपनी बात रख रहे थे। तमाम कमेंट पर एक बार फिर रामकृष्ण पिल्लई ने जवाब दिया। लिखा राजिंदर सिंह, इस मामले में आपका नेट आउटफ्लो 35 लाख नहीं बल्कि सिर्फ 5 लाख है, इसलिए 35 लाख के आधार पर आपकी गणना सही नहीं है। 5 लाख के भुगतान पर आपको सैंतीस हजार सात सौ इक्कीस रुपये प्रति माह पेंशन मिल रही है। आपके निवेश पर रिटर्न क्या है? तीन सात सात दो एक बारह पाँच शून्य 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 एक सौ नवासी डॉट उनहत्तर परसेंट प्रति वर्ष। अब मुझे बताइए आठ परसेंट सही है या नवासी उनहत्तर परसेंट? आप भूल गए कि इस मामले में तेरह महीने की पेंशन से पाँच लाख की भरपाई हो सकती है। उसके बाद व्यक्ति या उसकी पत्नी को जीवन भर निवेश से मुक्त पेंशन मिलेगी।
वैसे कौन सा बैंक आपको आठ परसेंट ब्याज दे रहा है, सिवाय कुछ बैंकों के, जहां पूंजी हानि का जोखिम अनुसूचित बैंकों से अधिक है? अपनी गणना पर एक बार फिर से विचार करें। आप कहाँ गलत हैं? और अपनी भ्रामक टिप्पणी को हटा दें।